देखिए, samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय akhilesk yadav जी के माध्यम से ये जो सूची आई है जिसमें मेरा नाम है, मैं इसके लिए उनका हृदय से आभार प्रकट करता हूं कि उन्होंने गाजीपुर के लिए मुझे इस योग्य समझा। और अब गाजीपुर की जनता जो काफी दिनों से गाजीपुर की सीट को लेकर तमाम तरह की चर्चाएं थीं और जो जनता की भावना थी, खास तौर से गाजीपुर में जो गरीब जनता की भावना थी, माननीय akhilesk yadav जी ने उन्हीं भावनाओं का सम्मान किया है। और कोशिश करूंगा कि हम उनके विश्वास पर खरे उतरें।
जिस तरह के समीकरण में 2019 का चुनाव आपने जीता और जिस तरह से आपके ऊपर केस मुकदमे हुए, उसके बाद आपके ऊपर samajwadi party ने अपनी दूसरी ही लिस्ट में नाम जारी कर दिया, तो ऐसे में आप क्या देखते हैं कि आपकी लड़ाई अब किससे है?
अभी तो कोई है ही नहीं। आप जानते हैं कि एक तरफ बीजेपी के लोग 400 के पार का नारा दे रहे हैं और दूसरी तरफ व्यवहार में जिस तरह से घबराहट दिखाई दे रही है, जिन लोगों को, जिन लोगों के लिए दरवाजा बंद कर देने की बात कही गई, जिन लोगों ने अब क्या कुछ बाकी नहीं छोड़ा, और उन सबको आप एक एक करके किसी भी तरह से स्वीकार कर रहे हैं, अपने हाथों से उनको ताज पहना रहे हैं। यह हताशा का घोतक है। असलियत कुछ और है। ढाल का काम हमारे देश की गोदी मीडिया कर रही है। वास्तविक, वास्तविक परिदृश्य जो जनता के बीच में है, विश्वास खो चुकी है केंद्र की सरकार। आज भारतवर्ष की जनता निराश है। 205 लाख करोड़ रुपए के कर्ज में देश डूब चुका है और सबको पता है कि इस कर्ज में 150 लाख करोड़ रुपया मात्र 10 साल में मोदी जी के कार्यकाल में आया। जो देश की ताकत थी, पूंजी थी, संपदा थी, उसको लगातार बंधक रखा जा रहा। एयरपोर्ट बेचे जा रहे हैं, रेल बेची जा रही, पोत बेचे जा रहे हैं, बंदरगाहें बेची जा रही, बिजली प्राइवेट हाथों को दी जा रही, बैंकों का बुरा हाल है, महंगाई, भ्रष्टाचार, बेरोजगारी, ये सारे ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर के बीजेपी हताशा में है और वो आ, कहती कुछ है, आपके पास कला है, हमारे गोदी मीडिया के लोग गाजर के हलवे को गोबर बता रहे हैं और गोबर को देसी घी में बघाड़ा हुआ हलवा बता रहे हैं।
सांसद जी, सांसद जी ये बताएं, 2019 से इस बार 2024 का चुनाव किस तरह से भिन्न भिन्न नजर आ रहा है, क्योंकि पिछली बार आपके साथ सपा बसपा का गठबंधन था और इस बार का इंडिया गठबंधन टूटता जा रहा है।
निश्चित रूप से samajwadi party और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन से उत्तर प्रदेश में 2019 में लोकसभा का चुनाव लड़ा गया और मोदी जी के नेतृत्व में यहां भारतीय जनता पार्टी चुनाव जब लड़ी तो बड़ी सीटों पर चौसठ सीटें एक तरफ और मात्र 16 सीटें विपक्ष में congress, सपा और बसपा, जिसमें बसपा के खाते में 10, सपा के खाते में 5 और congress के खाते में एक सीट। तो ये नारा देना कि उत्तर प्रदेश में 80 में 80, धरातल पर ये सच्चाई नहीं है।
गाजीपुर लोकसभा में क्या करेंगे?
गाजीपुर की लड़ाई पहले आने तो दीजिए, कौन आएगा।
पुराने प्रत्याशी को,
आप आप मेरा नाम तो किसी सूची में देख लिए, गाजीपुर के जनता के दिलों में भी झांक के देखिएगा तो मिलेगा। बड़ा षड्यंत्र किया गया कि गाजीपुर से Afzal Ansari को रहने लड़ने योग्य न छोड़ा जाए और षड्यंत्र करके मेरे पैरों में बेड़ियां, हाथों में जंजीरें डाली गई, लेकिन कानून के रास्ते से ही इन बेड़ी को और इन हथकड़ियों को खोलने का काम हमने न्यायपालिका के माध्यम से इलाहाबाद हाईकोर्ट से जमानत मिली और माननीय सर्वोच्च न्यायालय से जो सजा का आदेश था वो निलंबित हुआ और इस प्रकार मेरी संसद की सदस्यता बहाल की गई और जो मुझे चुनाव लड़ने से अयोग्य कर दिया गया था मुझे फिर योग्य मान लिया गया, योग्य बना दिया गया। तो अब परेशान ये लोग हैं, ये कभी कहते हैं किसके खाते में होगी, कभी कहते हैं किसके खाते में होगी, कभी इंद्रलोक के मालिक फेरा लगाने चले आते हैं।
लेकिन अभी भी फैसले की तलवार लटकी हुई है हाई कोर्ट में।
नहीं, मैं उसके लिए सहर्ष तैयार हूं और मैं अब तक पांच छह डेट पड़ चुकी, हर डेट पे मेरे वकील खड़े होते हैं। हमें बेसब्री से इंतजार है उस घड़ी का कि मेरी अपील का भी फाइनल डिस्पोजल हो। मैं बेदाग छवि का इंसान हूं और बेदाग ही रहना और मरना भी पसंद करूंगा।
एक अंतिम सवाल, क्या पिछले प्रत्याशी मनोज सिन्हा अगर आएंगे तो चुनाव?
हम्म, रोचक होगा, इतिहास पुनः दोहराएगा।
अगर वो आए तो स्वागत है, अगर वो अपने वारिस को लाएं तो और ज्यादा स्वागत है। और अगर नेतृत्व इन परिस्थितियों से घबराता है, कुछ और खिचड़ी पकाता है, तो गाजीपुर की गरीब जनता पर Afzal Ansari को अटूट विश्वास है, अटूट। पूरा पूर्वांचल देख रहा है जिस तरह से हमारे परिवार के साथ षड्यंत्र करके, सरकार की मशीनरी का दुपि-, दुरुपयोग करके, झूठे मुकदमों में फंसा के हमें ही नहीं, हमारी पहि-, परिवार के बच्चों को, महिलाओं को, सबको जिस तरह से अपमानित किया जा रहा, जगह जमीन, खेत, बाग, बगीचा सब कुछ लूट लिया गया, बर्बाद करने की कोशिश की गई, लेकिन गाजीपुर और पूर्वांचल की जनता के दिलों में Afzal Ansari और इस परिवार का आज भी।